दोस्तों गुड मॉर्निंग, मैं MP Singh स्वागत करता हूं अपने YouTube channel MP Singh vlog में। इधर बेटू रही, ए बेटू इधर आओ कम। तो आज है छोटी दिवाली, जिसको कहते हैं एकादशी, और हमारे यहाँ दिवाली बहुत कम मनाया जाता है। छोटी दिवाली को बहुत ज़्यादा प्रीफरेंस दिया जाता है अपने गंवई क्षेत्र में। बोला जाए तो आज एकादशी है और आज दिया जलेगा अपने घर पे, और कल इसका खावा पीवा होगा। मतलब <laughs> क्या कहते हैं ओके बेटू?
अपना भूत देव मानते हैं हम लोग का। गांव में क्या होता है कि जो नया चावल होता है उनको अपने भूत देव में चढ़ाते हैं।
अच्छा,
तो कल हमारे घर वही नया चावल का पूड़ी बनेगा।
मुर्गा भी खाएंगे?
हाँ, उसको
मुर्गा खाएंगे नहीं, एक्चुअली क्या है, मुर्गा जो होता है ना, देसी मुर्गा, उसे अपने यहाँ उसको दिया जाता है।
भूत को चढ़ाते हैं।
मतलब जैसे खेती किसानी पूरा क्लियर हो जाता है ना, तो खेत के लिए यानी पूजा दिया जाता है अपने क्षेत्र में। तो क्या है, आज शाम को दिया हुआ जलेगी अपने ये जो भूत देवता है ना यहाँ पे, और इसी में दिया हुआ जलाया जाएगा। वो देखिए मेरा पैर कल टूट गया है, कल परसों। तो फाइनली क्या है कि आज शाम को कोहड़ा और कांदा खाया जाएगा, भाप के मतलब उबाल के उसको क्या कहते हैं, कोहड़ा कंदा खाही आज ना हो।
हाँ,
हाँ, और काली सुहारी खाही। आप लोग बने रहिए कंटिन्यूअसली आज की इस वाले ब्लॉग में और देखते हैं फिर आगे आगे क्या होता है, ठीक है। मम्मी गए हुए थे आज मुर्गा ढूंढने के लिए गांव में, तो मिला क्या?
अब मिल गया ना
कहाँ मिली?
मोहन के यहाँ। अरे आप नहीं देखे हैं का?
नहीं देख। बेटू बना रही है खाना और मम्मी मुर्गा उर्गा ढूंढ के आ गए हैं, कल उसको लेके आएंगे ना।
हाँ?
सुबह का 8:30-9 बज रहे हैं शायद। आज के दिन में है छोटी दिवाली एकादशी, और नए चूल्हे और नए लकड़ी के साथ में और नए नए घर के साथ में पोत लीप के एकदम क्लियर करने के बाद में आज शाम का समय हो रहा है।
हाँ?
और अभी इस वक्त अपने गांव के कल्चर के हिसाब से कोहड़ा और कांदा खाया जाता है, जिसे कहते हैं कद्दू एंड सकला, जो गांव में इसको अभी उबाला जाएगा। अब ये लोग तैयारी में लगे हुए हैं। का बेटू ये क्या चीज़ है?
सकला
तो क्या करते हैं इसको फिर, और क्या क्या होगा आज के दिन में?
खाएंगे, फिर खाएंगे। पहले चढ़ाएंगे, पहले दिया जलाएंगे, फिर कोहड़ा कंदा चढ़ाएंगे, फिर खाएंगे।
हाँ
पहले अपना देवता भूत में चढ़ाने के बाद।
हाँ, तो गाइज ये देख सकते हैं सकला है, और ये देख सकते हैं कोहड़ा है, इसको भी उबाला जाता है और इसको भी उबाला जाएगा साथ में। और तैयारी हो रहा है, और देख सकते हैं अभी शाम हो रहा है, धीरे धीरे यहाँ पे पकेगा। और इसके बाद इन देवताओं में दिया हुआ जलाया जाएगा थोड़ी देर बाद। सबसे पहले दिया कहाँ जलता है, फिर कहाँ, कैसे कैसे रूल है बताइए।
सबसे पहले अंदर।
जलेगा अंदर की चौरा में, गांव में।
हाँ, पहले चौरा में, फिर उसके बाद घर में, गांव में।
तो फर्स्ट गांव का जो मेन एक चौरा होता है वहां पे जलेगा सबसे पहले दिया। इसके बाद फिर अपने मतलब अपना जो सबसे मेन घर का जो देवता होते हैं अंदर में, वहां जलाया जाएगा। इसके बाद पूरे आंगन में और बाहर तरफ जहां जहां मतलब अपने स्थापित किए रहते हैं देवताएं। पापा मतलब व्रत होंगे, वो दिया हुआ जलाएंगे सबसे पहले। कोहड़ा कंदा खा करके अपना व्रत तोड़ेंगे। सारे के सारे लोग कोहड़ा और कांदा खा के आज रात भर बिताने वाले हैं, है ना? ना ना, सिर्फ कोहड़ा और कांदा खा के रात में रहना पड़ेगा कि और कुछ खाना पड़ेगा? रोटी सब्जी खाया जा सकता है ना जी।
हाँ, सब कुछ।
तो ना बेड़ो, तुम का का खाओगे?
तो बड़का माबा ना करिया
का
तोर न तो डरावत हो का चांद थे।
रे जंगरे नहीं है करो भर।
3-4 टुकड़ा कर दो।
मम्मी हो
और ये कैसा ठेंगरा जैसे ये दिखता है, और ये कितने ज्यादा ठेंगरा जैसे इसमें डाला गया है।
असनी का देखते हम वही देख।
तो गाइस अभी बेटू कुछ मेरे को समझा रही थी, जरा बताओ।
पापा दिया जलाए के उपासी हवें, तो आप देख लो। तो फिर जब पापा के बाद आपको जलाने का नंबर आएगा फिर आप भी व्रत रह के जलाना।
मेरा कभी नंबर आएगा?
फिर तो कहियो आपको जलाना ही नहीं पड़ेगा
जैसे कभी
जब पापा ना रही तब।
तभी तो कर रहे हैं ना, तो फिर तुम समझाओगे ना क्या करना है, फिर मम्मी भी तो है समझाने के लिए।
हाँ तो वही चीज मतलब तो हाँ तो फिर कहीं नहीं मानते हो बात हम लोग का।
<laughs> ऐसा तो कहिए नहीं है कि नहीं मानते
कह दोगे अरे कौन कहाँ रहता रहे, नहीं रहता रहे कि कौन बताए, चलो प्रूफ करो कौन बताएगा।
हैं।
अभी तो प्रैक्टिकल देख लिए हो।
गाइज चेहरे की खुशी देखिए, आग लगा के चूल्हे में उधर कोहड़ा कांदा भाप के और बैठे हैं वो है।
दिया ला के धोएंगे उसका बाती मम्मी दे ना वो कॉटन तो मैं बना दूँ बाती।
तो गाइज फिलहाल बेटू अभी दिया जलाने के लिए बातियों को इकट्ठा कर रही है, मतलब जो काटन होता है ना रुआ, उसे बीजों को निकाल करके और इस तरह का बत्ती बना के इसमें रख रही है। मम्मी अभी दिया भी लेके आ गए, बस उतने है ना, उतने 12 ही जलता है अपने घर में।
हाँ, 12 6। हाँ।
और देखिए उधर पे चंद्रमा भी दिख रहे हैं, ये देखिए, और ये मम्मी का शकल और चंद्रमा और मम्मी का सेम, इसका थोड़ा हटके।
मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे, राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगी।
तो गाइस फिलहाल अपने यहाँ दीपक जलना स्टार्ट हो गया है, जैसा कि आप लोगों को पता है छोटी दिवाली है आज के डेट में। तो अभी पापा चल जला रहे हैं।
मेरी चौखट पे चल के आज चारों।
तो दोस्तों सारा अभी दिया अपना अंदर अंदर जल चुका है, मतलब घर के अंदर जो भी मेन मेन जगह है। अभी अब घर के जो बाहर की तरफ देवताएं होते हैं, देवी देवता, वहाँ पे अभी रखा जा रहा है। जो कि ये छोटी दिवाली अपने यहाँ का सबसे बड़ी पर्व माना जाता है और उस हिसाब से अभी अपने यहाँ रस्म रिवाज चल रहा है। पोतरा है का? ये अपना घर से जस्ट बाहर में है, देख सकते हैं। अभी चंद्रमा भी निकला हुआ है इसलिए बाहर में है। इधर खेत वेत है अपना, और ये लोकड़े का खेत है यहाँ पे। तो दोस्तों इस वक्त हम लोग घर से थोड़ा दूर जा रहे हैं बाहर तरफ दिया जलाने के लिए, और आगे आगे मम्मी जा रहे हैं, उनके पीछे पापा जा रहे हैं, उनके पीछे मैं जा रहा हूँ। एक बहुत बड़ा झाड़ है महुआ का पेड़, और यहाँ पे रात भी हो गया है अभी फिलहाल। तो ये देख सकते हैं जहाँ पे बनाया गया है, यहीं पे फिलहाल अपना दीपक जलेगा भी। ये एक पेड़ है जो महुए का है। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा बर का झाड़ है जहाँ पे अपन लोग दिया जलाने आए हैं, और काफ़ी दूर घर से आ चुके हैं। जो बस जा रही है उधर में भी घर है। तो हैप्पी छोटी दिवाली दोस्तों। अभी आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, अभी सारा जगह मतलब जो अंदर अंदर जहाँ भी दीपावली का मतलब वो होता है, दीप जलाया जाता है, हर जगह अंदर बाहर तमाम जला दिए हैं पापा। और अपन अब मोमबत्ती से स्वागत करना चाहेंगे आप लोगों का। तो गाइज फाइनली अभी हम लोग दिया हुआ जला करके रेडी कर दिए हैं। देख सकते हैं छोटी दिवाली के जो पर्व था उसके महोत्सव में। एंड जो अपना खाने पीने की चीज़ें होता है शाम को, जो कोहड़ा और कांदा, वो भी रेडी है पूरी तरह से उबाल करके।
साबुन में धो के
देख सकते हैं सकला है और कोहड़ा।
पहिर के गए देख रहा
तो गाइज ये है कोहड़ा, जिसे कद्दू कहते हैं। आज हम लोग उबाल के खा रहे हैं, मस्त लग रहा है। यहाँ पे बेटू खा रही है, कैसा लग रहा है जी?
बस।
तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना कि आज का ये हमारा छोटा सा दिवाली वाला कैसा लगा आपको ये वीडियो ब्लॉग। और आज मिलेंगे एक दूसरे ब्लॉग के साथ, आपके साथ फिर से एंजॉय करेंगे। तो आप लोग दूसरे ब्लॉग ज़रूर देखिएगा, जिसमें अपन लोग दिखाने वाले हैं कि हमारे मतलब एकादशी के दूसरे दिन कैसे कैसे लोग यहाँ पे पूड़ी उड़ी खाते हैं, खाना पीना खाते हैं, मुर्गा उर्गा चराते हैं और वगैरह वगैरह आते हैं। मेहमान लोग भी आने वाले हैं जैसे जीजा वगैरह। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में। सुबह का अभी मस्त वाइब हो रखा हुआ है, तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। साथ साथ में आप लोग लाइक कर देना, चैनल में पहली बार सब्सक्राइब कर लेना, और मिलते हैं दूसरे वाले ब्लॉग में।
ये गांव है साहब,
तो bye bye, thanks for watching this video, bye.
यहाँ मन लगाना नहीं पड़ता, लग जाता है।